नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 18 फरवरी 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शनिवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, शिशिर ऋतु है, माघ महीना है, कृष्ण पक्ष की तेरहवीं तिथि है, नक्षत्र उत्तराषाढ़ा है, योग व्यतिपात है। दिन का जो करण है वह ग्रह है और जो रात का करण है वह वनी है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह छह बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर आठ बजकर तेईस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट से लेकर एक बजकर पाँच मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर उनचास मिनट से लेकर ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट तक और यमगंड काल दोपहर दो बजकर छह मिनट से लेकर तीन बजकर बत्तीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन मकर राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा बुध के साथ युति योग करने जा रहा है, गुरु के साथ लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन बुध और गुरु का भी लाभ योग होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ दशम भाव का जो बुध है वह भी लाभ योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी दिन है आपके लिए। खास करके आज का जो दिन है बिजी डेज साबित हो सकता है। जो भी महत्वपूर्ण काम है डॉक्यूमेंटेशन के बारे में या फिर किसी अन्य जो कि आपके कार्य क्षेत्र से रिलेट करने वाले हैं, आज के दिन बिल्कुल भी आप हाथ में ले सकते हो और उसके पूरी होने की संभावना भी काफ़ी ज़्यादा बन रही है। आज आपका जो मूड है वो भी काफ़ी पॉजिटिव देखा जाएगा। कुल मिलाकर देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ आपके भाग्य भाव का जो बुध है वह भी लाभ योग करने जा रहा है।
काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आज आपकी जो एनर्जी लेवल है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, पॉजिटिवनेस आप में देखी जाएगी। आर्थिक रूप से कुछ अच्छे लाभ वगैरह हो सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, कुछ अच्छा समय आपका बीत सकता है। आपके जो मित्र परिवार हैं उनसे भी आपको खासी अच्छी मदद मिल सकती है। दिन बहुत ही अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ आपके दशम भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें आज के दिन हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। इस प्रकार आपके भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ आपके सप्तम भाव का जो बुध है वह भी लाभ योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, कुछ अच्छी बातें हो सकती है। उसी प्रकार जीवन के प्रति कुछ अच्छी समझ आज के दिन आपको मिल सकती है, कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आने वाले दो से तीन जो दिन हैं आपके लिए थोड़े बिजी डे साबित हो सकते हैं, लेकिन जो काम पेंडिंग है, जो काम नहीं हो रहे हैं, ज़रूर हाथ में लीजिए। आने वाले दो से तीन दिनों में वो सकारात्मक रूप से संपूर्ण होंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ आपके षष्ठ भाव का जो बुध है वह लाभ योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा महत्वपूर्ण साबित होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। पैसे के मामले में छोटे मोटे प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन आज के दिन आपको आ सकते हैं, तो ध्यान रखिए, इन चीज़ों पर ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। आने वाले दो से तीन दिनों में अनपेक्षित लाभ वगैरह आपको मिल सकते हैं।
इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ पंचम भाव का जो बुध है वह भी लाभ योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए, आप इसे लकी डे भी कह सकते हो। खास करके आपको आपको आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो आपके जो अनुमान है वो भी सही साबित होते हुए नजर आएंगे। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी जो कम्युनिकेशन है आप दोनों में बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आने वाले दो से तीन दिन जो है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण और लकी डे साबित हो सकते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो बुध है वह भी लाभ योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। खास करके आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो ताल्लुकात है वो काफ़ी अच्छे देखे जा सकते हैं। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। उसी प्रकार आज के दिन आने वाले दो से तीन दिनों में आप महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंटेशन के जो काम है वो भी हाथ में ले सकते हो। हालांकि थोड़ा आज के दिन आप थोड़ा आराम करना पसंद करोगे, घर पर रहना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ आपके तृतीय भाव का जो बुध है वह भी लाभ योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा सा बिजी डे आपके लिए हो सकता है, लेकिन आपके जो काम है वो बनते हुए नजर आएंगे। अनपेक्षित अनएक्सपेक्टेड लाभ मिलने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बन रही है। आज आज के दिन खास करके आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है, कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में जो हारमोनी है वो बहुत अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो आपके जो अनुमान है वो भी सही साबित होते हुए नजर आएंगे।
इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, वहीं पर स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ आपके द्वितीय भाव का जो बुध है वह भी लाभ योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आप आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। कुल मिला के देखा जाए तो आने वाले दो से तीन दिनों में भी आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनमें और आप में जो हारमोनी है, जो कम्युनिकेशन है, वो बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ आप ही के राशि का जो बुध है वह भी लाभ योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। सकारात्मक जो सोच है वो आप में देखी जाएगी। एनर्जी लेवल, कॉन्फिडेंस बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। आने वाले दो से तीन दिनों, दो से तीन दिन में आपका घूमना फिरना बहुत ज़्यादा हो सकता है। बहुत ज़्यादा एक्टिव रहोगे, आपके काम पूरे होते हुए नजर आएंगे, तो आप पूरी तरह से सेटिस्फैक्शन भी आपको मिलता हुआ नजर आएगा। दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, वहीं पर स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में स्थित बुध के साथ आपके द्वितीय भाव का जो गुरु है वह भी लाभ योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा सा स्ट्रेसफुल आपके लिए हो सकता है, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के बारे में जो प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन है, खास करके जो स्ट्रेस लेवल है वो आज के दिन काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकता है। आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण पैसे के जो ट्रांजैक्शन है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन बिल्कुल भी नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, वहीं पर स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। उसी प्रकार आपकी राशि में स्थित गुरु के साथ आपके लाभ भाव का जो बुध है वह भी लाभ योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, मित्र परिवार के साथ उठना बैठना हो सकता है, कुछ अच्छी सलाह भी मिल सकती है। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी जो है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो संपूर्ण दिन जो है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
तो दोस्तों, ये था दिनांक 18 फरवरी 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको यह राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।